नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग भगवान स्रीहरी विश्णू की सबसे प्रियवस्तु हल्दी हल्धी तो हर किसी के घर में होता है और हल्दी के बिना हमारा चीवन अधूरा है क्योंकि खाने हमें तक हम खाना सूभ नहीं होगा। स मंगल कारियों में हल्दी का प्रियोक भी होता है हर बीक्ति सहता है जीवन में धेर सारी खुसिया हो सुख हो सामती हो खुब पैसा कमाए और इसके लिए जीजान कर महनत भी करता है जीजान लगाकर लेकिन बार बार सब कुछ अच्छा होने के बाद भी कभी कभी कामिया भी नहीं मिलती सुख ही नहीं आता जिसकी वह कामना करता है अगर आपके भी जीवर में ऐसी कुछ समस्याएं चली आ रही है तब एक छोटा सा परियोग कीजिए लेकि हल्डी के डबे में आखिर क्या डालें अपनी मनों कामना कहते हुए कि आपके मननत पूरी हो जाए आखिर हल्डी किस बरतन में रखना चाहिए पलास्टिक में, काच में यह स्टील में सबसे ज़्यादा बहतर किस में रखना अच्छा होता है किस बरतन में रखने से राजयोग बनते है तो आईए, हम चोटी-चोटी खुसियां आपके साथ सेयर करेंगे बाते सेयर करेंगे, जो आपके जीवन की खुसियों को लटा देगा हल्डी जो की गुरू से समंद रखता है इसका परियोग पूजा पाठ में भी होता है और हमारे कीचन में तो होता ही है क्योंकि बिना हल्डी के खाना बन ही नहीं सकता आज हम आप से जुड़े हैं आपके साथ बहुत सारी बाते करेंगे हल्डी के तमाम परियोगों के बारे में भी बाते करेंगे दो सब्दों में देखिए सबसे पहले तो एक बात जानने कभी कभी क्या होता है न अक्सर घरों में 70% ऐसा है हमारे भारती घरों में ये सर्वे है कि पती पतनी एक दूसरी कुछ समझी नहीं पाते हैं ताव उम्र साथ रह लेते हैं पर समझ नहीं पाते हैं पतनीया कहती है हमें प्यार ही नहीं मिलता पती का या फिर पती किसी ने किसी बात पर आपसे हमेशा उखड़ा रहता है जगड़ा करता है तब एक छोटा सा प्रियों कीजेगा किसी भी गुरुवार के दिन आप एक हल्दी की गांठ लेले हाथ में ओम रतेयाई काम देवाए इस मंद्र का 108 बार जब करें और फिर इस हल्दी की गांठ को पती के सिराहने तक्ये की नीचे रख दे रहने दे असर आपको दिख जाएगा अब कभी कभी क्या होता है आपके घर में बहुत सारी परिसानिया एक के बाद एक आने लगती है आप परिसान है कि आखिर इन उल घर में नकात्मा कुर्जा पर वेस ही नहीं कर पाएगी अब आप फ्लैट में रहते हैं उची विल्डिंग में रहते हैं तब क्या करेंगे अपने घर के मुख्य दरवाजे के चारो तरब से घेरा बना दे हल्दी की गांठ से इससे भी आपकी रक्षा हो जाएगी बहुत स आपी बहन भी एसा कहेंगी कि हां बेटी कि सुसृल में है बहुत बेटी करती है पर कमिया निकालने इसे लिए सब कोई बैठे हैं ऐसा नहीं की प्रेम नहीं मिलता है पर कमिया भी निकाली जाती है तब एक छोटा सा काम कीजिएगा जब आपकी बेटी घर आती है वापस ससुराल जाती है तो उसको उसके हाथ में साथ गांठ हल्दी के एक पीतल का टुकड़ा और थोरा सा गुड़ दे दे और फिर कन्या को कहें कि अपनी ससुराल वाली दिसा में फेक दे और फिर वो ससुराल चली जाए दिसा मतलब अब मान लेते हैं आपके घर से किधर है पूर क्या होते हैं जीवन में बहुत सारे ऐसे उलजने होती हैं कि उससे बाहर निकलना मुस्किल होता है एक अंतिम टोटका कई बार आपके पती किसी गलत चीजों के सिकार हो जाते हैं सराब पी रहे हैं सिक्रेट पी रहे हैं किसी अन्य महिलाओं के चक्कर में हैं अब पत्निय एक छोटा सा काम कीजिएगा 11 हल्दी की गांट एक लाल मौली धागा या लाल पिला मौली धागा में लपेट ले पती के उपर से 7 वार उतार कर बहतेवे जल में प्रवाहित कर दें अब ये प्रियोग आपको किस दिन करना है सनिवार के दिन 8 सनिवार कीजिए अब बहताव जल ना हो तब किसी भी पास के मंदिर के सिड़ी पे रख दें या पीपल के बिश के नीचे रख दें पती पतनी के नोग जोग जगडे लड़ाई भी समाप्त हो जाएंगे प्रेम बढ़ेगा और अगर आपके घर में लड़की है करण्या है या लड़का है विवा नहीं हो पा रहा है तो जो करण्याए हैं वो हल्दी की गांठ अपने गले में बाह में धारन के अपने पड़्स में भी रख सकता है और भगवान सोरी को संबब हो तो एक चुटकी जल में हल्दी डाल कर अर्पित करने से भी विवासमंदी मुस्किलें दूर होती है तो यह तो थी हल्दी के कुछ खास परियोग लेकिन क्या आपको पता है अगर आप नियमित रूप से अपने घर में आपकी जो दूद रहते हैं दूद में एक चुटकी या उससे भी कम हल्दी डाल दें तो बरकत बढ़ जाती है घर में अब आप सोचेंगे कैसे डाल दें कोई बात नहीं थोड़ा सा दूद में डाल कर उसको बच्चों को दे दें पीने खुद भी पी सकते हैं हल्दी वाला दूद वैसे भी पॉस्टिक है लेकिन थोड़ा सा जरुष से ज़्यादा हल्दी सरीर में विस पैदा करता है तो थोड़ा सा पीना है तो यह प्रियोग भी आप कीजिए इससे भी आपको लाब होगा अब सवाल उठता है कि हल्दी का गांठ है उसको किस बरतन में रखें हल्दी का पॉडर जो है जो कीचन में आप यूज करते हैं तो किस बरतन में रखें तो हल्दी जब भी आप अपने कीचन में रखें कांच के बरतन में रखें हल्दी गुर और गुरू मिलेगा तो यहां पर राजयोग बन जाएगा और फिर आपके घर में बरकत होनी शुरू हो जाएगी बहुत सिंपल है लेकिन हल्दी के डब्बे में क्या रखेंगे उसके पहले एक और बात अगर नियमीत रूप से आप एक बरतन में पानी ले लेते हैं उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर पूरे घर में चिरकाव करते हैं बाकी बचावा पानी पौधे में डाल दें और अगर आपका बिरस्पति यानि गुरू कमजोर है तो पीले हल्दी को बांध कर पीले हल्दी क पुखराज रतन के इतना ही कारे करेगा और छे महिने के बाद आप इसको निकाल कर मिट्टी में दबा दें और फ्रेस पहलने और ये ब्रस्पति को मजबूत करता है हल्दी धारन करने से आपका गुरू मजबूत होता है करना चाहिए इससे मुस्किले कम होती है पर दान कह के दिन एक चोटी सी डिवी में थोड़ा सा हल्दी ले और उसमें आपके घर में जो भी सोना पड़ा हुआ है जिसका यूज नहीं है तुटा पुटा वह चलेगा एक चोटा सा टुकरा अप उस हल्दी की डिवी में डालकर उसको सम्भाल कर पुजास्तान पर दगदे धन बढ़ता चला जाएगा क्योंकि सोना मा लक्षमी और देव ब्रिस्पती हल्दी दोनों का मिलन होगा तो जीवन में सोच लें कि कितनी खुसी आएंगी अगर कोई बड़ी मनोकामना है लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है तो हल्दी एक बरतन में घोलने पानी के साहरे पास की किसी भी पीपल के पेर पर इस घुलेवे हल्दी से अपनी मनोकामना लिखे और फिर बिना पीछे मुड़े घर आ जाए एक छोटा सपरियोग आ लेते हैं नोस्पीन है तुटा हुआ है अंगुठी है तुटी है कोई भी टुकरा या अच्छा ही सोना है आपके पास तो उसको हल्दी एक डिबी में रखकर उसमें उस सोने को रखकर चिपा कर रख दे अपने तीजोरी में ही देखी कैसे धन बढ़ेगा लेकिन दूसी त पूर्ण हो जाय तो इस लाल मिर्श को निकाल ले और इसको आप चाहें तो सबजी में डालते हैं या पिर कहीं मिट्टी में दबाते हैं वैसे आप इस हल्दी के डब्बे में अपनी विस कहते हुए लाल मिर्श आपको रहना है दूसरी बात नकात्म कुर्जा से भी बचे यानि नमक यहाँ पर रखा है तो हल्दी थोड़ा अलग हटा के रखें यह बहुत जरूरी है वरना बे बज़े घर में जग्रे लडाई डिप्रेंसन की समस्या पैदा होगी तकरार होगी तनाव बढ़ेगा और अगर आप अपने घर के मुखे दरवाजे पर हल्दी से लेकिन हल्दी के डब्बे में जो लाल मिर्ष डालेंगे झोटे चुनके सुखे लाल मिर्ष डालना है आपको इस बात का याद रखेगा हम जो कि यहां पर देखिए अब भहत सारे महिलाएं कहेंगी मेरे पास तो प्लास्टिक के डब्बे में हल्दी है कोई दोस्थ है नह हम आप से भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें धन्युक्त